हेलो एवरीवन, मैं राज भंडारी आप सबका स्वागत करता हूँ अपने चैनल electrical adda में। आज जो हम क्लास ट्वेल्थ का एक टॉपिक लेके आए हैं, ठीक, उस टॉपिक में हम पढ़ेंगे। इसमें ये जो क्वेश्चन ना ज़्यादातर एक नंबर में आता है आपका, ठीक है। तो इसको हम प्रूव करके भी देखेंगे कि किस तरीके से इसको सॉल्व करते हैं। कभी-कभी सॉल्व करने के लिए भी पूछा जाता है, मगर ज़्यादातर ये एक नंबर में पूछा जाता है कि ऐसा क्यों होता है। तो क्या है ये क्वेश्चन कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेशित कण की गतिज ऊर्जा में परिवर्तन का ना होना। यानी ये बोल रहा है कि अगर आपका कोई आवेशित कण है, सपोज आपके पास कोई आवेशित कण क्यू है और जो किसी एक, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में क्या कर रहा है, गति कर रहा है, कितने, किस वेग से, वी वेग से सपोज गति कर रहा है, तो उसकी गतिज ऊर्जा में, यानी उसकी गति ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होता, यानी उसकी गति ऊर्जा क्या होती है, ज़ीरो होती है, ठीक है। तो आपके पास क्वेश्चन किस तरीके से आएगा कि अगर कोई आवेश किसी चुंबकीय क्षेत्र में गति कर रहा है तो उसके गत, गति कर रहा है तो उसकी गति ऊर्जा में कितना परिवर्तन होगा, तो उसकी गति ऊर्जा हमेशा क्या होती है, नियत रहती है आपकी, ठीक है, यानी के इक्वल टू ज़ीरो रहेगा। तो उसको किस तरीके से प्रूव करेंगे देखेंगे, उसको किस तरीके से सिद्ध करते हैं हम लोग, ठीक है। चलो तो इसको देखते हैं। तो आपको, आपने ये फॉर्मूला तो पहले प्रूव कर रखा है, F M equal to Q V, Q V vector cross B vector. ये किसका फॉर्मूला होता है, ये होता है चुंबकीय क्षेत्र एफ एम का, ठीक है। कौन सा चुंबकीय क्षेत्र, जब आपका आवेश क्यू किसी एक समान चुंबकीय क्षेत्र पे होता है तो इस आवेश पे जो बल लगता है एफ एम वो इतना होता है Q V B, Q V vector cross B vector, ठीक है। उसके बाद हमें क्या निकालना है, चुंबकीय क्षेत्र में कार्य की दर, कि चुंबकीय क्षेत्र में कार्य कितना होता है, ठीक है। अगर आपका कोई आवेश एक समान चुंबकीय क्षेत्र में है तो वहाँ पे कितना कार्य होता है, तो वहाँ पे वैसे कार्य ज़ीरो होता है। तो ये कार्य ज़ीरो कैसे होगा, तो इसको हम देखते हैं। पी इक्वल टू आपके पता है कार्य का फॉर्मूला होता है डब्ल्यू अपॉन टी, और डब्ल्यू क्या होता है, बल गुणा विस्थापन। तो विस्थापन हमने डी ले लिया यहाँ पे, ठीक है। एक मिनट, हम्म, एक मिनट है, एफ लिया था हमने, डॉट डी ले लेंगे यहाँ पे, ठीक है, इंटू टी, ये क्या है हमारा कार्य करने की दर, पावर, ठीक है। तो अब डी जो होता है आपको पता है, डी विस्थापन कैसे निकालते हैं हम, तो डी की वैल्यू कितनी रखोगे, विस्थापन निकालता है वेग गुणा समय से, तो यहाँ पे डी की जगह क्या रख दो, v into T upon T, तो ये टी से टी कट जाएगा, तो क्या बनेगा आपका, क्या बचेगा, एफ डॉट वी बचेगा। एफ को हम एफ एम भी लिख सकते हैं, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय बल। तो यही हमने यहाँ पे किया है, तो यहाँ पे आपका पी जो बचा है, क्या बचा है? F M dot V vector. अब आपको बताया यहाँ पे एफ एम की वैल्यू कितनी है ऊपर, ये तो ये एफ एम की वैल्यू यहाँ पर रख देंगे और साथ में डॉट वी है आपका। और यहाँ पे देखो क्या है आपका जो वी वेग और वी क्रॉस बी है, ये क्या आपस में लंबवत होंगे। कैसे होंगे? लंबवत, यानी सपोज ये वी वेक्टर है तो इनका वी क्रॉस बी के बीच में कितना एंगल बन रहा होगा? 90 डिग्री का एंगल बनेगा, ठीक है। तो अगर आप यहाँ से डॉट हटाओगे तो डॉट हटाने पे आपको पता है कॉस थीटा लिया जाता है, तो थीटा कितना लेंगे यहाँ पे 90, क्योंकि इनके बीच में कितना का एंगल बन रहा है, आ, इनके बीच में लंबवत बन रहा है, मतलब 90 डिग्री का कोण बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, तो यहाँ पे कॉस 90 का मान क्या होता है जीरो, तो पावर कितनी आ गई यहाँ पे जीरो, यानी कार्य करने की दर कितनी होगी, यानी वहाँ पे कोई कार्य नहीं होता। जब भी कोई आपका आवेश किसी एक समान चुंबकीय क्षेत्र पे होता है तो वहाँ पे आपका जो कार्य होता है ज़ीरो होता है, ठीक है। तो ये आपका कार्य ज़ीरो हो गया। अब न्यूटन के दूसरे नियम से आपको पता है एफ इक्वल टू क्या होता है, एफ एम इक्वल टू होता है एम इंटू ए। ए क्या होता है, वेग परिवर्तन की बट, वेग परिवर्तन बटे समय, तो D V upon D T हम इसको लिख सकते हैं। उसके बाद एम तो ऐसे ही रहेगा, D V upon D T ये हमने लिख दिया। आ, ये एफ एम का, एफ एम की वैल्यू ना यहाँ पे पी इक्वल टू जो आपका ये फॉर्मूला है ना, यहाँ पे एफ एम की वैल्यू दोबारा रख देंगे, तो एफ एम कितना आ गया आपका M D V upon D T, और एक वी यहाँ पे पहले से है, तो इस तरीके से हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, पावर तो हमारा यहाँ पे ज़ीरो है ना, तो पी की जगह ज़ीरो रख दिया इक्वल टू, और क्या करेंगे वन अपॉन टू की मल्टीप्लाई दोनों साइड कर देंगे, ठीक है। तो इधर भी कर दी और इस साइड भी कर देंगे, तो ये कितना हो जाएगा one upon two M D upon D T, bracket में क्या आएगा V vector dot V vector, ठीक है। तो इस तरीके से बन जाएगा, ठीक। तो V vector dot V vector कितना होता है वी स्क्वायर, ठीक है, इसको वी स्क्वायर लिख देंगे। तो आपको बताइए one upon two M V square किसका फॉर्मूला होता है, ये होता है आपका काइनेटिक एनर्जी यानी गति ऊर्जा का के का। तो इसकी जगह हमने कितना लिख दिया के, ठीक है, इसकी जगह हमने के लिख दिया यहाँ पे। अब हम क्या करेंगे, आपको यहाँ पे पता है, अब यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, zero equal to D K upon D T, यानी गति ऊर्जा में आपका जो परिवर्तन है वो कितना हो रहा है ज़ीरो, यानी के आपका क्या रहेगा नियत, यानी जिस चाल से वो चल रहा था उसी चाल से वो चलता रहेगा। अगर कण आपका 10 मीटर पर सेकंड की स्पीड से चल रहा है तो मीट, 10 मीटर पर सेकंड की स्पीड से ही चलता रहेगा, उसकी गति ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं आएगा, तो ये नियत रहेगा। तो ये, ये हमने लिखा है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में कण की गति ऊर्जा नियत रहती है, गति ऊर्जा मतलब उसकी चाल नियत रहती है। तो ये आपका ज़्यादातर एक नंबर में पूछा जाता है, मगर हमने इसको प्रूव करके भी देख लिया ये पूरा। तो अगर प्रूव करने के लिए आएगा तो आप प्रूव भी कर सकते हो। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। तो प्लीज़ कोई भी दिक्कत हो कमेंट कीजिएगा। Thank you.